संयुक्त मोर्चा के आह्वान पर जो है 19 तारीख को प्रदेश की मंडियों में प्रदर्शन और हड़ताल का ऐलान किया गया है। भारतीय किसान यूनियन के प्रदेश के उपाध्यक्ष सत्यवान नरवाल Gohana के अनाज मंडी में पहुंचे हैं और मीटिंग ली है मंडी के आड़तियों के साथ। क्या कुछ कहना है, क्या रणनीति है, इस बात को लेकर पूछते हैं। क्या जिस तरह से 19 तारीख को जो है संयुक्त मोर्चा ने अब पूरी मंडियों में, देश की मंडियों में हड़ताल का ऐलान किया है, तो क्या कहना है आपको उसके लिए?
देखिए, संयुक्त मोर्चा का आह्वान है कि पूरे देश में 19 मार्च को धरने प्रदर्शन किए जाएं मंडियों में विरोध में। और यहाँ Gohana की मंडी में हमारे आढ़ती प्रधान हैं डॉक्टर प्रदीप जी और उनके साथी हैं आढ़ती, इनसे सभी से विचार विमर्श किया गया है। और यहाँ आढ़ती भी, पल्लेदार भी, किसान भी, सभी वर्ग मिलके यहाँ उस मंडी बंद रहेगी और यहाँ विरोध प्रदर्शन सरकार के खिलाफ किया जाएगा।
और जो आगे की रणनीति है वो क्या रणनीति है, आगे क्या क्या है? जैसे तेईस तारीख का भी ऐलान है, छब्बीस तारीख का भी है, और क्या क्या रहेगा?
देखिए, जब तक हमारी लड़ाई हम जीत नहीं जाते, ये किसान और मजदूर की आर्थिक आज़ादी की लड़ाई है, देश की आज़ादी की लड़ाई हमारे पूर्वजों ने लड़ी और इस आर्थिक आज़ादी की लड़ाई आज हमारी पीढ़ी की जिम्मेवारी है। ये हम लड़ेंगे, जब तक हमारी बात नहीं मान ली जाती तब तक लड़ेंगे। देखिए, तेईस उन्नीस मार्च का ये मंडियां बंद है और तेईस मार्च को शहीद आजम भगत सिंह का शहीदी दिवस है और हज़ारों किसानों का जत्था पंजाब से चला हुआ है। इक्कीस तारीख को यहाँ गन्नौर में पहुँच जाएगा और छब्बीस तारीख को पूरा भारत बंद रहेगा। और पूरा, चाहे रेल है, चाहे सड़कें हैं, चाहे स्कूल हैं, कॉलेज हैं, सब कुछ चक्का जाम रहेगा। और अट्ठाईस तारीख को होली वाले दिन ये जो तीन काले कानून हैं इसकी प्रतियां जलाई जाएंगी।
क्या मानते हैं सरकार से कहाँ जो है कहाँ वार्ता नहीं हो रही? क्योंकि सरकार देखिए, सरकार से कई बार वार्ता भी हो चुकी है और किसान भी लगातार वार्ता कर रहे हैं, तो कहाँ वो मानते हैं कि बातचीत नहीं बन पा रही, क्यों, क्या मानते हैं इस बात को लेकर?
देखिए, सरकार घमंडी हो चुकी है और सरकार का घमंड तोड़ने के लिए हमारे संयुक्त मोर्चा के जो किसान लीडर हैं वो निकल चुके हैं, पूरे देश में निकल चुके हैं, चाहे बंगाल है, चाहे बिहार है, चाहे गुजरात है। और अब पांच राज्यों के जो चुनाव हैं वो बता देंगे, इस सरकार का गुरूर तोड़ के रख देंगे। पांच राज्यों के जो चुनाव के परिणाम आएंगे उसके बाद सरकार का गुरूर टूटेगा, तब कुछ सरकार बात करेगी।
Haryana में बीजेपी और जेजेपी मंत्रियों के विरोध भी हो रहे हैं, नेताओं के विरोध हो रहे हैं, गांव में कुछ नहीं, क्या Gohana में भी कुछ ऐसा है?
देखिए, Gohana की जहाँ तक मैं बात करता हूँ, पूरा Haryana प्रदेश में चाहे मुख्यमंत्री है, चाहे उप मुख्यमंत्री है, चाहे इनका छोटा बड़ा लीडर कोई भी है, जिन लोगों ने हमारे, हमारे साथ जो कंधे से कंधा मिलाकर नहीं चल रहे हैं, हमारी बात को नहीं मान रहे हैं, हमारी वोट लेके आज वो हमारे विरुद्ध खड़े हैं, उनका सभी का बहिष्कार कर रखा है। और सभी जगह इन लोगों को जनता पीछे जूते लेके पीछे भी घूम रही है। और यहाँ Gohana में एक दो बार सुना गया है कि वारी सवेरी कुछ आते हैं, ये चोरी छिपके से, ना सीआईडी को पता होता, ना पत्रकारों को पता होता, और ना किसान भाइयों को। चोरी से कहीं किसी के मकान में आगे फोटो डाल देते हैं और कहते हैं कि हम Gohana में गए थे।
हमारी स्पष्ट चेतावनी है कि दोबारा से ऐसी गलती करने की कोशिश ना करें। अगर दोबारा से ऐसी गलती पाई गई है, यहाँ पकड़े गए तो जनता इनके पीछे लगी हुई है, तो इनकी खुद की जिम्मेवारी होगी अगर कुछ भी अनहोनी होती है तो।
क्या मांग करते हो सरकार से?
सरकार से हमारी कोई बड़ी मांग नहीं है। ये जो तीन काले कानून हैं इनको रद्द किया जाए और जो सरकार कह, कहती है कि एमएसपी था है रहेगा तो उसको का, कानूनी अमली जामा पहनाने में क्या दिक्कत है? ये तीन काले कानून रद्द कर दिए जाएं और एमएसपी का खरीद का गारंटी कानून बना दिया जाए।
बीजेपी नेताओं का एक बयान ये भी आ रहा है कि किसान तो वहाँ है ही नहीं, पंजाब के किसान है, अरब तो किसानों की फसल आने वाली है, एक अप्रैल से जो है सीजन शुरू है रबी का, तो उसको लेकर क्या तैयारियां हैं?
देखिए, हमारी पूरी तैयारियां तैयारियां हैं। आ, हम फसल काटेंगे, बंगाल में भी काटेंगे, पांचों राज्यों में फसल काटेंगे और अपने खेत में भी काटेंगे। और बॉर्डर पे जाके देखिए दिन प्रतिदिन संख्या बढ़ती जा रही है, चाहे महिलाएं हैं, चाहे बुजुर्ग हैं, चाहे नौजवान हैं, और जिस समाज के चाहे महिला बुजुर्ग सम, सभी लोग इकट्ठे हो जाते हैं, खड़े हो जाते हैं, तो दुनिया की कोई ताकत नहीं है। हम आंदोलन हारने वाले नहीं हैं, वापस आने वाले नहीं हैं। हमारे वहाँ पक्के मकान बनने लिए जा रहे हैं।
तो वहाँ जो पक्के मकान बनाए जा रहे हैं, बरवल के मामले दर्ज किए जा रहे हैं।
पक्के मकान का मतलब ये नहीं है कि वो सीमेंटेड बनाए जा रहे हैं, यानी कि झोपड़ियाँ जो भी हमारे रहने के लिए जो जैसे, जैसे भी मौसम की व्यवस्था होती है उसका मतलब है हमारा। और हमारी संयुक्त मोर्चा की तो अपील है कि सीमेंटेड वो पक्के ना बनाए जाएं, टेम्परेरी वो मकान बनाए जा रहे हैं।
तो मंडी के प्रधान हैं Gohana अनाज मंडी के प्रदीप जी, इनसे पूछते हैं जिस तरह से आज मीटिंग ली है किसानों ने, आपने बैठ के क्या आगे रणनीति प्लानिंग की है?
बस 19 तारीख को अपना इनको अपना हड़ताल करेंगे। सारी मंडी के आढ़ती मजदूर मुनीम भाई इन किसानों के समर्थन में रोष प्रकट करेंगे, प्रदर्शन भी करेंगे, सरकार से मांग भी करेंगे कि जो किसानों की जायज़ मांगे हैं, जो आढ़तियों की जायज़ मांगे हैं, वो हमारी पूरी होनी चाहिए।
संयुक्त मोर्चा के आह्वान पर जो है 19 मार्च को जो है पूरे देश और प्रदेश की मंडियों को बंद करने का ऐलान किया गया है। Gohana में भी आज जो है भारतीय किसान यूनियन मंडी के प्रधान ने मिलकर एक मीटिंग की है और फैसला लिया है कि 19 तारीख को जो है पूरी तरीके से जो है Gohana की अनाज मंडी को भी जो है बंद किया जाएगा और मंडी में जो है सरकार के खिलाफ रोष प्रदर्शन किया जाएगा। Gohana से पंजाब केसरी के लिए सुनील जिंदल।